हांजी स्टूडेंट्स आज अपनी प्लस्टु क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे चैप्टर आ मोस्ट फॉर्गिविंग एप जिसनु के एलन मूरहेड ने लिख्या हुया है इस चैप्टर दी आपां कॉम्प्रीहेंसिव इक्स्पालानेशन अतिया अनालिसिस कवर करांगे ए वीडियो इस चैप्टर दी सिरीज दा सदा पहला वीडियो हुएगा हां जी सदा एकिंड चैप्टर है जी दियर टु आव दा म्यूजीज बुक दा हलांके बुक दे विच थर्ड चैप्टर है लेकिन वैसे इस लेबस दा है सेकिंड चैप्टर है एदा नाम है जी आ मोस्ट पोरगिविंग एप एस नू एलन मूरहेड ने लिख्या हुया है एप दा मतलब की है जी गुरिला गुरिले नू आपा वेटा एप कहनने है एप एंडा देा फी् organism के करने है अट और गुरिले तो दिखे आले ने ऑफ्या मुरु चैनलमाप प्ैटर चैप्रेडन मने अब्यू क्था आप तो उर्थे था संत लोग हुंदेने जड़े माफ कर देने आप बंदा था करनी सागदा एन नियोदे चे पेशेंस नहीं हुदा लेकिन एप लहीं कहा गया है के बहुत ज्यादा फोर्गीविंग है यह कहा हुदा भछुदा है गया क्या अचेप्टर पढ़ंगे यह कोज एवीड़ी चेप्टर है तो अड़ा है इसे यह कहा है ये सारे essays हैं, ये भी एक essay है, Alan Moorhead दे बारे अपा पहलना थोड़ा जा पता कर लेने हैं, Alan Moorhead, 1910, Writer of historical documentaries, freelance writer, journalist and war correspondent, Alan Moorhead दे बारे दस्टे होया जी, के ना ने historical documentary हैं लिखिया ने, मतलब history ना related, तिहास ना related, दस्ता बेज लिखे ने ना ने, freelance होंदा है, बच्चे हो, independent, free, free शबतो freelance बानदा है, उन मालों कोई writer होए, ओ writer नू कोई magazine या कोई newspaper हायर कर लभी, ता ओ फेर imply बन जानदा है, उस newspaper या magazine दा, जड़ा freelance writer होंदा हो, किसे दा कोई imply नीन दा, ओ अपनी ये रचनामा लिखदा है, ते जिन्हों पसांदा है बेच दिन्दा है, ते इन्हों अपना freelance writer कहने है, ये free होंदा है, किसे ना जुड़े हैं नहीं होंदा, जर्मलिस्ट है जी पत्रकार है, अथे war correspondent है, war correspondent है, न मदल हुझे कि दे लड़ाई लगी हुई है, तो ओधा भी यहो, correspondent बन जन्दा है, उस दे बारे भी सूचना हो चांदा है, एन्ने सरे कम, Alan Moorhead ने किते ले, Born and educated in Australia, Moorhead went to Europe at the age of 25, and has traveled a great deal since, Australia विच पैदा हुए जी, उत्थी पड़े लिखे, उस तो बाद यहे, 25 सादी एज़े विच यहे, यॉरप चले गए, अधि उस तो बाद यहे बहुत ज़्यादा ट्रैवल किता है, ट्रैवल दा मतलब यात्रा करना a great deal, great deal दा मतलब होंदा है बहुत ज़्यादा, it's a determiner, तो आन्नों determiner, plus two class दे विच ने, यह पांस लेबच करांगे, काफी details करांगे, a great deal दा मतलब होंदा है, बहुत ज़्यादा, determiner पार में तो थोड़ा है दास देनने, वियो शबद जो नामा या परनामा दे नाल आके, उना प्रती दास देने, उना वर इशारा कर देने, direct कर देने, असी उना नूँ determiner करने, details आपां बाच करांगे, शायद प्लस वंच भी अपां करें ने ही, most of his writings are accounts of his travel experiences, ज्यादा दर उना ने जड़िया राइटिंग लिखिया ने, उना ने अपनिया travel experiences दे बारे लिखिया ने, जो या आत्रामा लिखिया, travel experience दा मतलब, सफर नम में है ना, पर जदो कोई बंदा सफरते जानता है, तो उस दे बारे लिखता है, जयदा दर रहों दिया राइटिंग दे बारे है, क्योंकि बहुत ज़्यादा को मैंने, अपां लिखिया है ना, he has traveled a great deal, तो ज़्यादा बहुत ज़्यादा को मुगा उसे को लिखन ली भी बहुत कुश हुन दा, इस बुक एंटाइटल्ड, No Room in the Ark, 1959, describes the wild animals of the African jungles and plains, इनने बच्चों एक बुक लिखिया है, उस दा नाम है, No Room in the Ark, इस दे उपर निशानी लालो, No Room in the Ark, इस बुक को निशो नहर दे विच छपी सी, Alan Moorhead ने लिखी सी, इस बुक दे विच उनने की किता है, describes दा मतलब वर्नन किता है, wild animals, wild animals मतलब जंगली जानवरां दे बारे वर्नन किता है, कि दा, अफरिका दे जंगलां दे विच, या plains दे विच, अफरिका दे जंगलां दे विच जड़े अनिमल्स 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 बारे उनने इस बुक दे विच काफी ज़ादा ल पूरिला उने जड़ा following extract, extract शबद पहला भी बहुत बारी आया है, extract दा मतलब हुदा है किसे आर्टीकल दा छोटा हिस्सा, मालोग किसे राइटर ने कोई बड़ा सारा आर्टीकल लिखिया, कोई ऐसे लिखिया, बहुत बड़ा, या स्टोरी लिखिया, कोई भी उसने रचना लिखिया, आप पूरी रचना ना लेके उदा थोड़ा हिस्सा लेने है, उन्हों extract कहने है, यह जड़ा निचे extract आ रहे है, जो आपा पढ़न जा रहे हैं, एक नमबर तो, वो एसे बुख्चो ले आगे है, केड़े बुख्चों, नौरूमिंदार, एसे बुख्चों ही ले आगे, तेजदे विच सन्नु की पता लाद है, माउंटेन गुरिला, पहाडियां चे जड पुलन योग पिक्चर दखाई है, किसने? एलन मूरहट ने, वाइल रीडिंग दी पैसेज, ट्राइ अन लिस्ट बनाओ, लिस्ट आल दा वेज, वो सारे टंगा दी लिस्ट बनाओ, जीजदे विच गुरिला साननो इक हुमन बीग वरगा नजर आंदा है, कि जिस तरह हिमन हुन है, असी यह है, इंसान है, असी जो कम कर दे है, कि गुरिला भी उजे कम कर दे है, कि गुरिला भी वह रंदा है, या खेली पकाओ उने, सारा कुछ, अपढ़ा है, सारा चेप्टर जड़ा है, it's all about गुरिला, एप, हैना बरे है, ता यह साठा इंट्र दे बहुत सारे वीडियोज बनाय हुए हान इना वीडियोज नू देखन दे ली तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपकसूद लव लर्निंग टूली टाइप करो रिजल्ट वीचाई पैली साइट दे दीपकसूद दे जाके क्लिक करो इस तरह तुसी चैनल ते पहुँच जाओंगे जिते तुसी वीडियो जाएक सेक्षन देखोंगे वीडियो से क्लिक करो तो अनू मेरियां बनाया हुए हान सारियां वीडियोज तो आनू मिल जानगियां एस दे विच प्लस वन प्लस टू मैं सारियां classes दियां जो मैं videos बनाईयां हन वो शामिल हन playlist वाले section दे जाके तुसी सारियां playlist प्रापत कर पाऊंगे जिमें के class 12 दी playlist चोथे नमबरते हैं इसते तुसी जाके जदो view full playlist करोंगे तद आनो class 12 दियां सारियां videos मिल जान गियां इसे तरह तुसी बाकी class 11 ओनना दी playlist दे जाके सारियां videos प्रापत कर सकते हूं त इसे तरह मैं class 11 दे class 12 दियां grammar दियां video list बनाई होई है ता ओ सारियां videos दे प्रापत हो जान गियां ते एक playlist English inductive class 11 दी भी है अतियोस देविश तो उन्हों सारियां क्लास 11 दियां प्लेइलिस्ट प्रापत हो जानगे हैं ता मैं तो उन्हों सारियां नों अपील करदा हां के एक वार तुसी दीपक सूद लव लर्निंग टू लीड चैनल ते जरूर विजिट करो पस्त पहरा The Gorilla is something of a paradox in the African scene paradox की हुन्द है बेटा? paradox हुन्द है विरोधा पास पंजाबी चैनों कहना है विरोधा पास के आपा कुछ सोचीए कोई चीज कुछ निकल जे तुसी अमय लोक किसे बंदे बारे या किसे बारे कोई विचार रखूं हो एमे हूं एमे हूँ, होजे एमे, उन्हों अपा कहने है पराडॉक्स, जिदे बारे सानों पता नहीं थे आपा हूँ ये दा जे लालन ने, पर निकल ला कुछ हो रहे हैं, आप पंजाबी चापानों विरोधा पास कहने है, कि गुरिला बिल्खुल अफरिका दे सीन दे विच्छ एक प बंदा निया थे, कोई है, कोई सोच दा सी भी, मैं उन्हों चंगी दरा जान दा है, किनू? ही मैं थे, किनू क्या है? गुरिला नू? कि मैं गुरिले नू चंगी दरा जान दा है, for a hundred years or more, he has been killed, captured and imprisoned in zoos. सदिया तक, एथे hundred years दा मतलब कई साला तक है, सदिया तक, या उस तो जादा, और मोर, उसनू मारे आ गया, कि किसनू मारे आ गया? गुरिले नू? पकड़े आ गया, captured and imprisoned, एथे, कैद किता गया, कि दे चे? चड़िया करा आँचा, zoos, zoos की उन्दिया है, चड़िया गर, उसनू मारे आ गया, पकड़े आ गया, care करे आ गया, एक हम काफी देर तक चलदा रहा, his bones have been mounted in natural history museums everywhere, मारन तो बाव दू दू दिया हडिया ने, bones, हडिया नू कहा जान्दा, ओज दिया हडिया नू mounted, उसनू mount मतलब रख्या गया, कि दे बिच नैच्छल हिस्ट्री म्यूजियम्स, सड़े जड़े कुदर्ती natural history दे museum अजाइब कर, museum ना मतलब रख्या अजाइब कर, जड़े सड़े history नाल जुड़े हुए museum उंदे ने, उना दे बिच नो नू सजास जागे रख्या गया, everywhere, हर जगा, मार के हुदिया, हटिया, देखो जी, गुरी ले नी हटिया, है जी हुदिया, एंड, he has always exerted a strong fascination upon scientists and romantics alike, अते यो उसने ना, एक, खिच पाई है, fascination दा मतलब रख्या खिच, मलो कोई चीज तो अनू अपने बाल खिच दिया है, अनू अपना केनने है, fascination, एक, exert a fascination दा मतलब रख्या खिच पाऊना, exert verb है, एनना, एक खिच पाऊना, एक ठाई हैंदा, exert a fascination, एक strong fascination पाई है, मतलब बहुत ज्यादा खिच दा गुरिला, किनू, scientist नू, vegan यानू, and romantics, romantics नू, दोनना नू एक को बरगा खिच दा है, alive एक को बरगा, उन रुमेंटिक्स कीनू कहन दे हैंभी, romantics क्या आजन दा बच्चे ओ, कवियानू, कवियानू असी romantics कहन दे हैं, कई तरह दे poet हुंदे हैं वेटा, romantic poet भी हुंदे हैं, plus one च तो आननू, पहली हो पोईम सीगी, plus one English एक्टरी तोटी पहली पोईम सीगी, the way of poetry, William Blake दी लिखी हुई, ऐसे तरह दोटी plus one English compulsory दी पहली पोईम सी, the lines written in early spring, William Wordsworth, ओभी romantic poet है, तजिनने भी romantic poets हैं, ओना दे उपर, अटे जिनने भी scientists हैं, कौन हो दे उपर कौन खिच बांद हैं, कौन करता हैं fascination, gorilla, तब दी यहें खिचदा के अंदर बने आ रहे हैं, he is the stereotype monster of the horror films, and the adventure books, देखो, सिरफ कवियां तो यह इसने खिचनी पाई, सिरफ इसने विज्ञानियां दी खिचनी पाई, यह horror film दे विच्चे monster दी तरहां पेश किता गया है, monster दा मतलब क्यों दा है, राकश, राकश यश, monster, एक राकश वंगू है, horror film दे पेश किता गया है, एक दो फिल्मा दा मैं भी देखिया ने, king kong, बड़ी मशूर फिल्म है, गोरिले नूँ पेश किता गया है, एक रैंपेज मूवी है, एक राइज ऑफ दी प्लैनेट ऑफ दा एप्स, आतिने मूवी मैं देखिया हूँ यहने, जिदे विच गोरिले नूँ एक monster बगो, मंगू पेश किता गया है, एक राक्षश है है, हॉरर फिल्म बनागे, थनू ए दखाया गया है, आति एडवेंचर बुक्स च, एडवेंचर बुक्स होई जड़ियां, कहानियां वाली यहां, साहस पर यहां कहानियां दियां, कहानियां दे विच भी यहनू, स्टेरियोटाइप शबद आया है, स्टेरियोटाइप दा मतलब के हार एक जणना इनू आएंवी पेश कर रहे है, एक काम लकीर दा फकीर जिनू अपपा कहने है, एक काम जी ने शुरू करता, ओ ही दुज्जे ने शुरू करता, एक फिल्म बनाती है, एक काम जी ने शुरू आएंवी बनाती है, ऑपायनु कहने शादे, विज्ञानिक तोड़ते आपायनु इन कहा है, मतलब पूरी तरह निकहा है, के शहार तर गल्द सही है, या सच है, पूरी सही है, या किनिक सही है, एस नू जोड़े आगया, कि दे नाल, सदे ancestral past दे नाल ancestral दा मतलब पूरवज सदे पूरवजा दे नाल भी इसनो जोड़या गया है कि सदा पूरवज भी रहा है हलागे इस गल्दे विच जड़ी scientific जड़ी गल्दा होदे विच हजे पए नहीं कहसा है कि पूरी तरह है ठीक है ताही जी सदा पहला पहरा हाँ जी सेकिंड पहरा है यह दा पैक्ट इस भी नो वेरी लिटल अबाउट गोरिला केंदे पर सची का ले है दा पैक्ट सही का ले है कि सदा बहुत कट गोरिले वारे पता है वी नो असी जान देयां, very little, बहुत कट, about gorillas, gorillas वारे. No really satisfactory photograph has ever been taken of one in a wild state or zoologist. However, intrepid has been able to keep the animal under close and constant observation in the dark jungles in which it lives. Can they, कोई भी satisfactory photograph, कोई संतुष्टी देन वाली photo, कदे नहीं लेई गई, has ever been taken? No again लगया है, sentence दे, starting to know लगया, that means a negative sentence है, कोई भी संतुष्टी देन वाली, satisfaction देन वाली photograph, gorillas दी नहीं लेई गई, कि में in a wild state, wild state दा मतलब कि जे जधे हो रहें जंगलांच, जंगलांच एभी चु जाके उस दी photo किसे नहीं नहीं लेई, ना ही किसे-zoologist नहीं, zoologist था मतलब हुन दा पाटा, जीव-विज्ञान नी. the methodology शबतो बने है तो यह जिव विध्यान केने है यह जड़ा जीव विध्यान दे विछ रिसर्च करदा है अन्हों अप़ा जीव विध्यानी किसे विध जी विग्यानी ने चाहे हो हो निडर होवे हावएवर इंट्रिपीड इंट्रिपीड दा मतलब होंदा है निडर उसने कदे भी इस एनिमल नू अपनी नेड़े या लगाता अब्जर्वेशन दे विच नहीं रख्या इंदा डाग जंगल्स इथे जाके डाग जंगल मतलब इस लाइण दामतलब की एनि इस लाइण चोड़ तसीय गिया ने के सनू गोरिले बाँ बहुत कण पता है ओस दी कदे जंगल दे वी जाके किसने फोटो ने खिची नाहींकिसे जीव विग्यानीने जंगल से जाके उस दे बारे रिसर्च किती है एदा होई है, simple, काल अकेले, दा अमेरिकन नेच्रलिस्ट लेट टू एक्स्पेडिशन्स तो इस वालकेनोस इन दा 1920s and नौ लाइज बरीड हेर अमंग दा एक्सारणी नेच्रलिस्ट ता नाम आया है, कुदूरतई गियनी वह दो वारी एक्सपेडिशन्स करके आया लो इक्सपेडिशन्स ता मतलब हेर जोदो année अपर कोईत है परपस दे लई किसे मनोरत दे लई कोई बड़ी यात्रा करिये जमें जंगलांच जाईए पहाडांच जाईए ता उन्हों अपने एक्सपीडिशन कहने है जर्नी ना लो डिफरेंट है जर्नी हो साधा कि अपना मन परचावे ली करिये लेकिन एक्सपीडिशन किसे खास ता उन्हें एक्सपीडिशन किते किती उसने है अपनी यात्रा मनोरत वाली यात्रा किते किती इज वालकेनोज वालकेनोज दा नाम आया है वालकेनोज दा मतलब गिंदा जी जवाला मुखी इना जवाला मुखियां दीज थे दीज शबत आया दा मीज कई सारे वाल जवाल मुख्यां दी गल हो रही है इना जवाला मुख्यां चो उने जाके एक्सपेडीशन किती कदो 1920 छे अज का लोह बरीड हेयर लाइज बरीड हेयर आ रहे हैं के दफनाया होया है कौन कारल के लिए गल हो रही है अमंग दा एनिमल्स ओना एनिमलांस दे नाल ओना जानवरां दे नाल लव्ट सो वैल जिना नू बहुत प्यार करदा सी कहन दा मतलब उत्थी उसदी डेथ होगी ओहो एक्स्पेडीशन ली गया इना दी इना बारे जानकरी प्रापत कर लेग गया जित्थे गया सी या वॉल्केनो वाली जगाते ओथे योजदी डेथ होगी ओथे यह जड़ा बरी हो गया जित्थे के नाल इस दे एनिमल्स भी मर्दे खब्दे रहने क्योंके ओथी स्ट्रेचिंग फ्रॉम दा साउथ एक्स्ट्रीम साउथ वेस्टन कोर्नर अफ यूगांडा एक्रोस दा बोर्डर इन्टु दा बेल्जियम कॉंगो बेसिकली अफ्रिक्का महादीव दे दो देश ने इक्क्या यूगांडा इक्क्या कॉंगो जे दुसी जेओग्रफी या सिगा जी होना बरे हे जानकरी प्रापत करना थोड़े नोट्स दे विछ लिख्या हुए बट इवन ही वाज अनेबल टु डिसकावर हाओ लोंग दा गुरिला लिव्स और हाओ और वाइट डाइस नौर वाजी एबल टु डिफाइन दी इग्जेक्ट सोशल पैटर्न अवदा फैमिली ग्रुप्स और इंडिकेट दा पाइन एक्स्टेंट ऑफ देर इंटेलिजेंस उन देखो उत्थे जाके उसने स्टड़ी किती होनी कार्ल अकेले ने उदी डैथ भी हुए वचारे दी लेकिन फेर भी ओह ना जान पाया अनेबल टु डिसकावर और लब न उसने इस कीते और किस तरह म्रुद है giant 2 मैं चैना या उस नी पैमिली ग्रुप दे सोशल पैटरन बारे जो इसने कुछ नीं दसिया यह गोरीला फैमिली चरैंदライ की क्लारेंदे किस तरह रहं दे तरह जो नी दीन चरहा की है और मर्दा जै मार्द स्थमे उसक्ने मर्द इस दे बारे वियो है सारियां गला ना लब पाया, कौन काल अकेले, जो के उथे होनु नू स्टड़ी करना गया से All this and many other things remain almost as much a mystery as they were When the French explorer Do Shiloh first described the animal to the civilized world a century ago के दे सारियां गला, के रियां गला जो होना अपने कितियां ने, कि में रहना है कि में मर्दा है, फैमिली चे रहना है कि नहीं रहना, किनी को दी इंटेलिजेंस है इस सारियां गला, आते होर बहुत सारियां गला, साडेली की बनिया रहियां, mystery, साडेली बुजा आर्त बनिया रहियां जिमे के पहला सी, as they were जदों तक बुजा आर्त बनिया रहियां, जदों एक French explorer होया जी, जिस दा नाम है, Do Shiloh प्रेंच explorer सी, इसने सब तो पहला, first describe Vernon किता, इस animal बारे, सारे संसार दे अगे, इस civilized world, इस साडे संसार दे अगे, a century ago, एक सदी पहला मतलब के सब तो पहला जड़ी कोई कामियाव study किती, गुरिला बारे, ओ कौन सी जी, Do Shiloh अलांके उस तो पहला अकेले ने करनी कोशिश किती ही, ओधी death भी होई, लेकिन ओह कर नी पाया इस दे बारे सही जान कारी साम सब तो पहला किने दिती, French explorer Do Shiloh The abominable snowman who haunts the imagination of climbers in the Himalayas is hardly more elusive Abominable snowman study पे नोट से विचा है The second azivert, a large hairy man like creature reported to inhibit the Himalayas also called Yeti Yeti भी कहा जान दा है Yeti थे भी बहुत सारिया movies बनिया ने, Himalayas चरहन दा है कई लोग केंदे ने दावा करदे में असी Yeti नोग देख्या है वटे वटे पैर हैं जी ओधे वटे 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 वाल हैं ते ओ Himalayas दे विच रहन दा है कई बंदे फोड़ां विद खांदे यहां उस दी जै तुसी YouTube ते जाके देखों कई बंदे इंटर्व्यू पाई आउना चरहते दास केंदे ने जी यहती नोग देख्या हूना देख्या है नहीं देख्या हूना ने ता सच्छा है चूट है कुछ नहीं पता यहती नोजी जिसनों उसी क्रीणा करों जिसनों पसंद ना करों जिसनों तो दूर पर जहों स्नोमन स्नोधा मदल की हुँँदा बरफ बरफ आला आदमी उन्हों अपाप हिंदी पंजाबी ची येती के दिन्हें है एदे बारे भी कही गल्ला मशूर नहीं जी आ के जड़ा एबॉमीनेबल स्नोमन है जड़ा येती है जिसने के हिमालेस दे कलाइमबर्स दी इमेजिनेश लोन मसी लोगकित्यक दौत की हांदें хांप मदल हुँदा बेटा जटो मंनों आ अपनों कोई आके सुकले चांकी अच्टा जिन्हें काते हमालेस दे जाके जड़े चोटियां दिचर आ कषाते दीनुगी सभीक यां विशाडइन मां अंटेंविनुउ हु मालेस छाई है ता वो जदो भी होते माउंटेंटे कलाइम कर जान दे हैं उन्हों की गदर पणिया रहें दा है के सनो मैं ना हूँ ये ती हूँ ता नू मरू ता उन्हों तंग करता रहे है लेकिन हुने नहीं कि है केस दे बारे असी हुनों साफी जान गे यसी नहीं है के इल्युसीव नहीं रहा इल्युसीव दा मतलब हुन्हा जड़ा छुपके रहे हिसा है हुनु गेंदे ने नहीं रहुन है सन इंवे भारे कुछ गल्ला पताने पर हजय भी Chip बहुफ सार यां गल्ला शान सन्नू नहीं पता ताए याजी तोड़ा सेकंड पैरा थर्ड पैरा दा लिटल दाट इस नोन अबाउट गुरीला सेटनली मेक्स यू वांट तो नो अग्रेट डील मोर यादे जड़ा थोड़ा जा सान्नू पता है गुरीला वारे वो पके दोर थे सान्नू अग्रेट डील मोर अशी होर जानिये अग्रेट डील भी के डिटर्मिनर होंदा है किता मतल होंदा है ज्यादा ताए होर जानिये जब सान्नू थोड़ा पता लादा है गुरीला वारे फिर सान्नू ये फ्लाल सा रेंदी है कि यस दे बारे और पता करिये भी कितना दाएगी Sir Julian Huxley has recorded that thrice in the London Zoo he saw an 18 month old specimen trace the outline of its own shadow with its finger ता एक होर परसन दा नाम आएजी scientist दा नाम आयो दा नाम है Sir Julian Huxley ता तो अड़ी नोट से विचा दा दे बारे दस्या होया Sir Julian Huxley English Biologist ने जी Writer ने अते एक बहुत ही Famous Novelist ने Elders Huxley उना दे ब्रदर ने Elders Huxley दे एक Novel बड़ा मशूर होया Brave New World उसते मूवी भी बनी होई है उमें देख़्ी होई है Novel दा नी पड़या लेकिन मूवी देख़्ी होई है Elders Huxley दे नोवल दे बनी होई है मूवी हो उना दे ब्रदर ने Sir Julian Huxley जड़े के Biologist ने जी विग्यानी ने आते राइटर भी ने उना ने एक चीज देख़्ी इस गुरिले दे विच होगी देख़्ी लेंडन दू दे विच देख़्ी योना ने म् इत्थे देख़्ी लेंडन दू दे विच के एक 18 महिने दा गूरिला सी जड़ा के अपनी तक हीर्दे नाल विडिट्स फिंगर अपनी फिंगर दए नाल तो अपने परच्छामे नो आउट लाइन कर रहा थे चिया कमाकर जो ढूतरा परच्छामां बंद आ है अधर कि वन प्रच्छामा अध्य कर रहा वे तो पता परच्छामां मिर्धी दे पनूगा तुसी जिमें जिमें तोटा जहजा परच्छामा बने हैं तुसी उस परच्छामें दी आले दोले एमें उंगल फेरों एमें करके एमें कर रहा सिगा जी हो कौन गुरिला किनी देर दा सिगा 18 मिन्यादा किने नोट किता सर जूलेन हक्सले ने किनी वरी नोट किता फ्राइस तिन वरी एहजार कर दे हुए उना ने उसनों तिन वरी देख्या के गुरिला इस तरह कर रहे हैं जिवें इंसान कर दे हैं No similar artistic initiative he writes has been recorded for any other anthropoet though we all know though we all know now that young chimpanzee will paint pictures if provided with the necessary materials क्यांदे कोई भी इस तरह दी art artistic initiative मतलब इस तरह दी जड़ी ओ कला कर रहे हैं आसी गाए फिंगर दे नाल अपनी शैड़ो नो आउटलाइन कर रहे हैं कदे भी आसी किसे होर anthropoet दे विच नहीं देखी anthropoet एथिक शबद आया है एदा मतलब गुरीले बरगे होर जड़े जानवर ने बेटा गुरीला कला नहीं है पर जाती उस तरह निया पर जाती है होर बहुत ने ओना सारे आनू असी कठे तोरते की के देने है anthropoet anthropoet दा मतलब हो सारे गुरीले दिया पर जाती आ आगिया है कि क्याने हाँ असी उसी में चिंपैंजी है चिंपैंजी ते गुरीले च फरक है हाला के दिख दे सान्नों इकको बर गेने लेकिन थोड़ा चा फरक होना चे धंजे चिंपैंजी ए है छोटे चिंपैंजी उन्हानी उझे तोसे कुछ paint करने देतोना कोई material देतो पेंट करदेनें kolore घी गय गया मतलब है डेकिन गुरीला कर रहे है finger कार्याइन अउना ओट लाइन कर अक्सले स्पीक्स टू ओफा ट्रेवलर सींगा मेल गुरिला, हेलपा फिमेल, अपा स्टीप रोग स्टैप ओन माउंटिन, मुहावुरा, एंड गैलंटरी ओफ देट काई इन स्टेनली नॉर्ट नॉर्मल एमंग अनिमल्स अक्सले फिर एक होर ट्रेवलल दी एग्जांपल दिन्दा है, ट्रेवलर मतलब के जो यात्रा कर दा है, यात्री दी एग्जांपल दिन्दा है, ओस ने एक मेल गुरिला देख्याजी, सींगा मेल गुरिला, उस ट्रेवलर ने एक मेल गुरिला देख्या, ओहु की कार रहा है एक फिमेल गुरिला नूँ एक स्टीप रोक मतलब एक तिखीट लान वाली चटान दे उपर चड़न दे वीच मदद कर रहे हा सी उसाधा हत फड़के बाम फड़के उस नुचड़ा रहा होगे उसने किते देखिया उस ट्रैवलर नहीं जी माउंट मुहावुरा माउंट मुहावुरा वाली जगाते देखिया उन्हें माउंट मुहावुरा किये जी यह भी तो अड़े नोट्स चाहे माउंट मुहावुरा अप्पा पहला पड़े सीना जी के वाल कहना हो सी के टोटल किन अखिए शारे गुरिलास द्यादा उठे रहनने उस पहले जवाला मोखी जदाना माउंट मुहाभूर है उठे उस ट्रेवलर ने एक आर दे देखिया कि नू एक मेल गुरिला नू फिमेल गुरिला नू help करते देख्या, ता हुने आम तोरते काम कौन करता अभी, इंसान करता, इंसान करता, इंसान करता, it is this humanness of the gorilla which is so beguiling, केंदे, उन देखो human nest दे उपर सिंगल कोड पाया है, पें आननाल देखो दुसी, हैना, human nest ना मतलब होंदा है जी, के human तो बंदा, जो मानपता वाली गल, हुने जड़ी, मनुखा वाली गल, गुरिलय जी देखी गई सी, यह बड़ा, अजीव जी गाल सी, beguiling, मतलब के सनु जा नहीं हुदा जबस अनु कोई तो खा जा दवे उनु बिगाइल केंदे हैं नुए तो खा देनु वाली जी गहाल लग दिया है में भी गुरिला कर सा अधा एक अम्ता आम दो पर्दे कॉन करते हैं मनुख करते है। बाटे हीुमनेस वाली जडी गल है। एक किदेश देखी गई। गुरिल ले चाहिए। अकॉर्डिन तू सम अब्जर्वर, ही कोट्स एंड मेक्स लव इन दा सेम वे दा हुमन्स दू। की सकते हैं कुछ अब्जर्वर अब्जर्वर, मतलब जो अब्जर्व करते है। लिए निरिक्षण कारते है। निरिक भी करने वाले नो wh कर देने गरिल्या उसे तरह आ पोट्शिप कर देढ या फिमेल नालों से तरह लव कर देढ जमें हमन्स औरarm कोर्शिव दा मतलब जिमें एक लड़का लड़की नूँ परपोस कारदा है एक गलना उनु गैंदे ने जी कोट्स एक गलना गुरिले दे विच भी सेम मिलिया ने once the family is established it clings together केंदे जदो फेरन दी family बन जन दी है marriage होगी marriage गुरिले दा नहीं क्रांदे होड़की कठे हो जन दे ने होगी कठे होगे male and female फेरन दी family बन जन दी it clings together फेरे कठे रन देने klings दा मतलब कठे रहना together clings together जोड़के रन देने कठे सारी ओमर जे में humans रन दे जदो family established होगी family बन गी फेरे कठे रन दे it feeds दीना group in the thick bamboo jungles on the mountain side in the daytime group दे विच खाना खान देने feeds दीना group feed दा मतलब खाना खाना कि इते रन देने ठीक bamboo jungles bamboo बांस वर के द्रखत उन देने जी उना नू केंदेने था ओधा दे द्रखता दे विच्छे रन देने जंगल से रन देने अथे दिन दे विच्छे है mountain side दे चले जान देने पासे shadow होन दी है mountain दे एक पासे shadow होन दी है था उत्थे फिर एहे रन देने इच एनिमल making a tidy pile of its food हर एनिमल मतलब एथे उन गुरिले दीगाल हो रही है के हर एक गुरिला tidy दा मतलों दा साफ clean pile दा मतलों दा टेर साफ टेर लगान दा का दा पूड़ दा पोजन दा मतलों यह नहीं के जित्तों चक्या खाया खाना खाले है में नहीं करते है जिमें humans खंदे हैं खाना ताफ पोजन दा में गुरिलास कर दे हो नहीं थे इस लाइन दे विच्छोना ने दस्या होया है के गुरिले दा पोजन की की है wild celery bamboo shoots and other leaves celery s e l e r y वैसे ना जवैन हों दिया ना जवैन नों कहा जब्याद लेकिन यह वाइल सेलरी है ता हो साथ है के जवैन वर की कोई चीज होवे जो जंगला जुन दिया ता ओस चीज नों खान दे है bamboo shoots जड़े bamboo द्रखता दिया शूट्स हों दिया ने शूट्स दा मतलब जित्थों हजे तना बनन लग रहा है ता हो जड़िया नरम नरम हुंदिया चीजा ओ खान दे है जी यह bamboo shoots खान दे है आते होर पत्ते खान दे अधर लीज and squatting down to eat it आते चोंकड़ी मार के बैड़ दे है square दा मतल हुँदा है चोंकड़ी मार ना चोंकड़ी मार के बैड़ दे है इंसान ना मंगू इनना नो खान दे ले and by night each member of the family makes its own bed by bending over and interlacing the bamboo fronts so as to form a kind of oval shaped nest which is as comfortable and springy as a mattress अधे रात नू family दा हार इक member देखो family हुँदी है गुरेलिया अधी एक मेल हुँदा है एक ओधी फिमेल हुँदी है बच्चे हुदी है तो अधी family हुँदी है the family दा हार इक member अपना बेड आप तियार करदा है soंदे ले makes its own bed अधी अधी आपना अपना बेड तियार करदा है कि में bending over चुक के जिमें आपा मालो अपने विस्तरा बचाना होँए अपा चुक देए धोड़ा जा है किया आपको चातर बचाने है करी ज़ाने है गदा भी कई वरी बचाने है इसरा अना रख दें तर चुक के कम कर में बैने सेम असे तरह ही bend over होकर अपना बेड बनादे है कि में बनादे है प्रॉंड नो इंट्रलेस करके मतलब जोड के आपस से जोड के पत्यानू जोड के एक तरह ना ओवल शेप्ट अंडाकार शेप्ट दाहे नेस्ट अलना जा बनांदे हैं मतलब अपनों बैड्डी कहांगे, थे ऊएनना अराम दागदा खोनदा है स्प्रिंगी मतलब के जंक गदर ये घंकिता है ना डंब कमफरिंग औना कुछं वाला हंदा है जंक की के गद्दा हूंदा है matrice matriceा मतल होतं है बिटा गढा चिरा असी यूज सानलार कर दे सीयूज का दे से दे सकू मैट्रिस असी यूज मैट्रिस सी यूज कर दे मां टीक गढार कर दे मोठी हम औह बना की मेढ़ बैम्बू बेड जस्टा फूट और टू फ्रॉम्दा ग्राउंड हूं देखो एक फैमिली ज रहन दे हैं एक ले नहीं रहन दे जड़ा फादर है मैं तुम दस्था है ना फैमिली च फादर होएगा मदर होएगा मदर होएगा बच्चे होंगे जड़ा फादर है ओ अपना बैड सिरफ अंटो एक या दो फूट उपर बना दैं देखो एक या दो फूट उपर बना दैं आप लग्राउंड जड़ी मदर है उस मूंचा बना दीया पैड बैड़ होसाद है इक अपना फूट एक इकदाफ हूट होड उच्छा बना देन वह हूँ行 तई'े इस वेमिली जी, और की कार देने, होर उपर लियां ब्रांच चीज देगिछ, मतलब बैड किते था बनान दे है ना, जड़ी ट्री दे उपर ही ब्रांच होंदी है, बच्चे होर उपर जाके अपना बैड उथे बना दे, लोज दा मतलब हुंद है, रखना, अपना बैड उथ 2 1 1 तार नाह्य वो मैं पिच्छे दियो मन गया सी था ट्री हाॉस हुझ अई मेटा ट्री हाउस की उपस रुदे नहें के फिरीओ को मेच ब 트ी उच्छे अई ओ बाले जे ला गर अच्छान से अपट्री हुंदा ऑवह हॉस् दे बिचंग debate लगा बनाद के जा तूसी प्रीड के अंदर जाने हो तो पूर डीजा रहे हैं चाट चो सब्छो पहला सब्छो निचे की दा बैठे भादर आउस सब्टो पर कीदा मदर दा सब्छें तांके जड़ी कोई आपत आउगी कित्वों आउगी निच्चों आउगी ना तो सबको पहला फादर ने जटू बच्चें तक को आपत जान निदे इस तरीके दे नाल ए जड़े गुरिले ने परवार्च रेंदे